आने में इतनी देर भी करते। बार-बार इस बात का हिसास मत दिलाया कीजिए कि आप मेरी सोतेली मा हैं। हम अब आरा काम शुरू करते हैं। तब एक अच्छी पप्पी भी पन सकी। तो कम से कम एक अच्छी मा बंगाती। तबार ये दर्द मुथ से देखा नहीं जाता है। अच्छी दर्वाजा खोले में तद टाइन क्यों लगाती। कितनी बार काहा है। गंटी बजते दर्वाजा खोल जाना चाहिए। अच्छा। नौकर हो तुमारी। कि तुमारा इंतजार करती फिरू। गंटी बजाओ या पे खड़ी रहों दर्वाजा खोल ले के लिए। तुम जबान राते मुझसे। अभी तुझे पताता हू। अरे अरे मैं क्या कर रहे हो मनेश भाई। आज के दिन तो भावी से मज जगड़ो। हाँ। चलो वाँ शांती से बैठो। चलो आराम से चलो। अरे यार। आज बहुत खुशी का दिन है न भावी जी। इन्होंने का तीर मार लिया इतना बड़ा। तो आज खुशी का दिन है। तीर ही तो मारा है मनिश भाई ने। सुपर्वाइजर बन गए कमपनी के और तन्ख्वाभी दुगनी। है कि ने खुशी की बात। है नहीं भाई हाँ। इसे कोई फरल नहीं पड़ता। अरे अरे कड़े कड़े मेरा मूँ क्या देख रही हो। जाओ जाद बरफ लेका रहो। सुपर्वाइजर बनने के कोशी में पूरी रात क्योंगा। जाओ जाओ। जहर ना लादो। थोड़ी कुशी मुझे भी मिल जाएगी। बरफ चाहिए। अरे जहर तू खाले ना ताकि मुझे शांती मिल जाए। अजीव हो रहा है। मनीज भाई। सांती से पीने भी नहीं जेती है। थोग दोना घुस्सा। ऐसा करते हैं। तुम पैक बनाओ। और मैं जाके बरफ लेके आता हू। चेर्स। बाई। बाटम सबा। बाटम सबा। बाटम सबा। कमपनी का सुपरवाइजर मुझे बनना था। और गलती से तुम जैसे बेवकूफ को सुपरवाइजर बना दिया गया। कोई बात ने। बहुत जल्द तुमसे तुमारा सब कुछ छीन लोगा। किरेख NOT मुठि बीयुकत है। गया अने मेतनी वेर्ढ़ करोłत बाइल स्टासराब डेम पर इके। तुम्द अंत्युकल कोई खें। अजीम किसी शवाद में नमशह कहां जै। अजे कुम्हेए़ पास आने से रोक सकेह तुम्हें पता है नगेश अच्छा हुआ तो मेरी सिंदगे लिया है तो तुम्हें कैसे चला रहा था वो जांबरों की तरह हुआ इसने तुम्हेरी सिंदगे नर्ट पाला के लिए जो हुआ उसे बूल जाओ अब हमारे प्यार करने का समय शुरू हो चुका है पापा ओफ ओफ पापा उठिये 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 पापा अगों आखे खुलिए बेटा रभी तुम्हागिया हाँ पापा हम आपसे कितनी बार कहें कि इतनी दारू मत पिया कीजिये बेटा अज बड़ी खुशी का दिन है तेरा पापा ना सुपरवाइजर बन गया इसलिए थोड़ा चाता हो गई अरे वाँ पापा आपने इतने साल जो दिया एं कंपनी को इस साल तो आपको सुपरवाइजर बनना ही था लेकिन पापा चलिए अपने कमरे में चलकर आराम कीजिये चलिए ना चलिए अंदर चलिए ते यहींस्या कैडिया अजगे द्रवाजी खोले माँ ने द्रवाजी खोले माँ विर आ दरबाजा खोलिए माँ अब आई अब आई जड़ी बाबा क्या ज़रूरती इस शराबरी को रूम में लाने की पड़े रहने देना थाना इसे घर से बाहर अगर पापा शराब पीते हैं तो इसका ये मतलब तो नहीं कि इनको कहीं भी पड़ा रहने दिया जाए बहले ही आपको इनकी फिक्र ना हो लेकिन अभी मैं जिंदा हूँ बार बार इस बात का हिसास मत दिलाया कीजिए कि आप मेरी सोतेली माँ हैं आप आप वो हवासी किर गया हूँ मैं देख लोगे जैसा बाप व्यसा बेटा सीथिमों बात ही नहीं करता है इसी दिप इसे भी देख लोगे जैसे छोड़ो ना इन भाप वेटोगों चलो हम अब आरा काम शुरू करते हैं हम शुरू करते हैं शुरू risk वसी के बेर में बात कर रहा था कल ही तो इंटर्वी के लिए तु गया था यह रोज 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 नोकली के यह कर्यों परनेशान हो रहा है अभी मैं कमा रहा हूने तुझे नोकली की चिंता करने की कोई जरूद नहीं क्यों? क्यों न करें चिंता? तुम तो अपनी महीने की आधी तुनख्वा शराब में उड़ा देते हो अगर अभी नौकरी करना चाहता है तो क्यों नहीं करने दे रहे देखो सीमा तुम हम बाप बेटे के बीच में तुमें बोलने की कोई जरूद नहीं क्यों? क्यों ना बोलू मैं? इस घर की पूरे जिम्मेदारी मेरे उपर है अगर ये चार पैसे कमाएगा तो कम से कम तुमारे सामने हाथ तो नहीं फिलाने पड़ेंगे पैसो के लिए और वैसे भी इस उमर में क्या मुश की रोटी है तोड़ेगा घर पैटके? हैसी नौकत नहीं आएगी मा इंटर्व्यूस दे रहा हूं मैं और जल्दी कोई अच्छी नौकरी भी मिल जाएगे सब ठीक हो जाएगा लेट हो रहे हैं पापा चलते हैं रभी बेटा पाड़ गईगे कलेजे में ठंड़क इस ओजो जो नौकरी का ताना भीकर तुने मेरे पेटे का चीना अराम कर दिया है तो यह एक अच्छी पत्नी ही पन सकी तो कम से कम एक अच्छी मा बन जाती तो कब तक सोटेले से अभेवार करोगी मेरे पेटे के साथ इसको क्या हो रहा? इस शावर क्यों नहीं होनो रहा है? तुम यहा कर रहे हूं? तुमसे मिलने का मंधा इसलिए चलाया और शायद बिल्कुल सही समय कर आया हूं, है न? जी नहीं, बिल्कुल सही समय पर नही आया हूं नहाने आया थे, और देखो, शावर नहीं उनोरा ठीक है? अब ही उन कर देते हैं में न नथ बर जिविए Duty किःड़ोर्त तो मुझसे भी नहीं रहा जाता तुम्हारे पिना आ intellig 설ikt मिलते ही में अपने पापा से हमारे रिष्टे के बारे में बात करूंगा सच्ची और देखना तब हम दोनों शादी भी कर लेंगे वह ठीक है जिस दिन तुम अपने पापा से बात करोगे ना उसी दिन मैं भी बात कर रही हमारी शादी की हुँँँँँद दूसलो पॉड़े असारी रात पीते रहना रहा कुछ खाना होगा तो किचन में अपना बना ले ना मुझे तंग मत करना समझ में आया कि अपने अपने पती को थपन मारा आज मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा लुगा कि अरे सर दर से फटा जा रहा है अच्छी से चाय मिल जाती तो सारा दर दूद हो जाता अरे कोई है जो चाय पला दे उंग तैंक टैंक अरे बेटा तुझे कैसे पता मुझे चाय की जरुद है पापा वो बेटा ही क्या अरे जो अपने पापा की मन की बात ना समझ सके सुबह सुबह आपको देखा तो मुझे पता चल गया कि आपके सर में दर्द हो रहा है इसलिए स्पेशल आपके लिए तरेक और रिलाजिची बाली चाय बनाई है अरे वा वैसे भी तेरे हाथ की चाय मुझे पिये बहुत द तुनों बाप बेटा ऐसे खुश हो रहे हैं जैसे कि चग जीत लिया हो शराबी बाप का पेफिक बेटा तुम अगर तुम इस वक किसी नहीं आपर देख लिया ना तो सब गटबर हो जाएगी कोई नहीं आएगा मेरी जान मनिश तुम्हारा वो शराबी पती और पिसमें बेटा और तुम्हारा बेटा मोपरी की तलाश में पहार लिया तो इसका मतलब यह है कि आप हम दोनों को डिस्टप करने हैं कोई नहीं आएगा हुआ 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 है हां शर्मा जी वह जल्दबाजी में आज फाइल लाना भूल गया था मिटिंग शुरू होने से पहले मैं फाइल लेकर आफिस पहुंच जाऊंगा बस यहां से पांच मिन में निकलने वाला हूँ हां फाइल लेकर आ रहा हूँ है यहां यहीं ही किसे बाते कर रही है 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 झाल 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 करें मनिश भएग! वेसे बात नहीं जासे आप समझे गवाइग! अबस अपनी गंद्यगी जुमान से मुझे भाईग! तो यह संन निए यह! मेरे बेबी के साह इतनी में बिच हरकत करते हुए! नहीं मनिश भएग! मैं नहीं सब जाता हु! ठोखा दिया तुने मुझे, बिल्कुल! चुरो मुझे! चुपराओ मुझे! त्यार करती हूं उसे. नागेश की कुछ दोती नहीं है इसमें. हम एक दूसरे को पसंद करते हैं. जो खुशी तुम मुझे जिंदगी बहने ही दे पाए, मुझे ना, वो नागेश ना मुझे दी. मेरे पीट पीछे, मेरे साथ इतना बड़ा बिश्वाँ घाग किया तुम्हे! नहीं छोड़ूँगा! नहीं छोड़ूँगा तुम्हे! अरे, मनिश बाए! तेल तोसे! पहराँ! मुझे! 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 नहीं छोड़ूँगा तुझे! नहीं छोड़ूँगा तुझे! नहीं छोड़ूँगा तुझे! नहीं छोड़ूँगा तुझे! मुझे! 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 पता है, आज यहां पर मैं इंटेव्यू देने के लिए जा रहा हूं, वहां पर मुझे पूरी उमीद है कि उसे नौकरी मिल जाएंगे, साच, हाँ, और मैं भगवांसे प्रात्ना करूंगे, तुम्हें यह नौकरी मिल जाएंगे, और पता है, नौकरी मिलते ही, मैं पापा स बात करूँगा हमारी शादी के बारे में. सच में रवी, I love you. पता ने मनीश क्या करेगा? इसको सब पता चल चुका है. जहां तक मैं जानती हूं ना? यह मुझे खर से निकाहतेगा. अगर इसने रवी को सब बता दिया तो? सब गड़बर हो जाएगी. अगर पता होता मैं यह आत्मी ऐसा करेगा, तो इसके खाले में जहर मिला दिती. यह कह है? यह वो शीशी है मेरे जान, जिससे हमारी सारी प्रॉब्रम, दूर हो जाएगी. मतलब? मतलब यह है, कि यह वो जहर है, जिसे हम उसकी शराब में मिला देगे. तो उसके बाद उसकी हालत खसता हो जाएगी. और इतनी खराब हो जाएगी. फिर? फिर हम उसे ऐसी जगा पहुचा देंगे, जहां से वो वापिस ना सके है. तो उसके बाद हम एक दूसरे के साथ हमेशा के लिए. उस नागेश में पेरी बीबी पर हाथ डाला है. दोस्ती के नाम पर पीट पर चाकू मारा है. जब अपना हिस्सिक का खोटा हो तो दूसरों को क्या बोलू? पर मैं अब चुप नहीं बैठने वाला. नागेश हो या मेरी बीबी, इन दोनों को मैं नहीं छोड़ूंगा. सबक सिखा कर रहूंगा. चाहे मुझे इसके लिए कुछ भी करना पड़े. इस बरब को भी अभी खतम होना था. झाहे मुझे बीबी, इस बरब को भी कर रहूंगा. कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कहा है. इक बात बोलो, हाँ? तुम्हारी हालत किसमेता ना? यह है, यह तबाई, तुम्हे पता है, मैंने यह तबाई ना, तुम्हारी शराब की बोटल में लिलाई ना, अब ना, तडब तडब के न, मर जाओ गया, पाबा मुझे नौकरी मिल गई, मुझे तेखो ना मनिश को क्या हुआ पापा आप आपकी तबियात को क्या हुआ अपारी ना पता निम की तबियात बहुत कराब हो गई कुछ करो पर एसे सीवा मैं डॉक्टर को ने फोन गरा था ने दॉक्टर का फोन नहीं लग रहा है अब बहुत चिंता हो रही है मुझे इनकी तभएत और बिगटी जा रही है तुम ऐसा करो तुम जन्दे से डॉक्टर को लेकर आप ठीक है मैं डॉक्तर को लेकर आता हूं जा तुमसे कुछ जरूरी बात करने सुनु बेटा सुनु बेटा हाँ पापा बेठो कॉंसी जरूरी बात पापा बोलो पापा क्या है वह जरूरी बात कहीं ए रवे को पूरी सच्चा ही ना बता दे कि इसकी तब्यत खराब होने के पीछे मेरा हाथ ही और नागेश और मेरे रिष्टी के बारे में ना बता दे बेवान, मुझे कुछ करना होगा मुझे इसे रोकना होगा सीमा सीमा रवे, इधर आओ इस ताइम पाते करने का नहीं है देखो वारे पापा की तब्यत बिगड़ती जारही तुम जदी से जाओ और डाप्टर को लेकिया आप पापा का खयाल रखना पापा का खयाल रखना पापा मैं तुम पेड़ा रखना रखना अश्व पापा असे टाइम पे ना किसी बड़े का होना बहुत जरूरी है वह ऐसा करो ने नागेश चाचा उनको फोन करो यहां पेड़े यहां ठीक करो पेड़े फोन करो अलो नागेश चाचाचा पापा की तूबित बहुत कहराब है आप जल्दी से घराज़ेजें मैं डॉक्टर को लेने जा रहा हूं हाँ माँ चाचा यहां पेड़ें जली दिखिए मेरे बापा को क्या हो गया यह आप लोग रो क्यों रहे हैं यह आप लोग रो क्यों रहे हैं लेटा तुम्हारे बापा अब इस दुनिया ने नहीं रहे हैं एक जोर का जटका और और उनकी सास उखड़ गए है पापा पापा उठी है पापा मुझे छोड़ के नहीं जा सकते पापा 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 हुआ हुआ हाँ कि नागिश कि मनीश तो गया अब हमारे बिच में और कोई नहीं है अम अजाद है मनीश चला नहीं यह बलके हमने उसे अपने रास्ते से हटा दिया है कि अच्छा कि अच्छा कि तुम यह तुम यह तुम यह कैसे कि के कमक से तुम तुम तुनो मैं बच्चा होगे सच्चा इतु तब बताओगे निरे भाई जब तुम जिन्दा बचोगे तुम्हारे ये दर्द उच से देखा नहीं जाता है जोना तुम्हें हमेशा के लिए मुख्त करण दस एक बार ये मामला शान्त हो जाए उसके बार उसके बार हम दोनों शादी कर लेंगे और हमेशा के लिए एक हो जाएंगे है क्या बात है सीमा तुम कुछ परेशान लग रही है रागिश मनीश तो चला गए हूँ पर उसका बेटा भी जिन्दा है जो कि अपनी बाब की तरह है मुझे बस डर इस बात का है कि हमारी शादी को लेकर कहीं वह हंगामा ना करते हैं सीमा तुम उसके बारे में मत सोचो मैं रवी से बात करूँगा मैं कहूंगा उससे कि मनीश जाने के बाद तुम लोगों को किसी ना किसी के सहारी की जरूत है तो वह सहारा मैं के ना मन जाओ क्या दिक्कत है I hope वह हमारी बात समझ जाएगा सच कह रहे हूं तुम मेरी जिंदगी में हो ना तो मुझे कोई टेंशन ना तो अगर कोई टेंशन नहीं है तो जो ना कुछ रोमैंस किया जाए देखिया आप अपने अपको सभाली है हम हम सब सभाली है पंडे जी ने बुलाया है पापा की शांती पूजा का समय हो गया है हमा मुझे है पाल प्हाँ तो थसपा प्ड़ल प्हाण कि प्हाँ प्हाँ व्हाँ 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 तो अजय को पापा को अपने रिष्टे के बारे में बताना चाहा तो उससे पहले ही वह हमें छोड़ कर चले गए अनिता पापा के चले जाने के बाद मैं बहुत अकेला पड़ गया और मुझसे अब यह अकेला पन सहन नहीं होता अनिता हम कल ही अपने घरवालों से शादी की बात कर लेते हैं वाह मागेश वाह क्या खेड़ खेला है तुम्हें एक तीर और दो निशान है उस मनीश को हटा के तेरे दो फायदे हुए एक तो उस कंपनी का सूपरवाइजर मैं बनूंगा और दूसरा दूसरा उसकी पत्नी सीमा अब मेरी पत्नी बनेगी आप करूंगा उससे मैं शादी और बनाओंगा अपनी धरम पत्नी अब ये अकेली किस जिन्दगी है अब नहीं जही जाते है ना परफेक्ट लाइफ विद परफेक्ट वाइफ आप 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 परफेक्ट वह वह अधिए तुम और अनीटा एक दूसरे से रादि करना चाहते हैं बिलकुल नहीं ऐसा नहीं हो सकता नामन की नहीं है ऐसा बिलकुल नहीं हो सकता लेकिन आपको प्रॉब्लम क्या है मेरी और अनीटा के रिष्टे से और आखिर ये शादी क्यों वोजी की हो जकती। मैं बस वजानी मता सकता। लेकिन पापा मैं रवी से शादी क्यों होगी, क्यों हम लोग दोस्टे हैं, एक दूसरे से प्यार करते हैं एक दूसरे क्या अच्छे दोस्त है और बर अब दूस्थाजी को रवी का अच्छी जॉप मिल गई है फिर इसमें बुरा ही क्या है पापा मैंने एक बार बोल दिया शादी नहीं होगी मतलब नहीं होगी और इस घर में इसके बारे में कोई बात नहीं होगी पापा बात तो सुनो मेरी पापा बात तो सुनो मुझे कोई पर्क नहीं पड़ता कि आप इस शादी के खिलाब है मैंने अनीता से शादी करने का फैस्टा कर लिया है और में इस फैसली को बदल नहीं सकता रवी, रवी मुझे पता नहीं था कि अनीता और रवी एक दूसर को पसंद करते है मुझे तो लगा, सिर्फ अच्छे दोस्त है और जब हमने शादी करने का फैस्टा लिया तो इनके सर पे शादी करने का भूछ सवार हो गया नाकेश एक बात तो चल लो अगर हम दोनों को शादी करनी है तो इन दोनों के शादी संबब नहीं हमें कुछ तो सोचना पड़ेगा यह इन लोगों के हम पर शक ना हो कि हम इनकी शादी के खिलाव कियो है देखो अनीता को तो मैं संभाल लोंगा लेकिन रवी को समझाना थोड़ा मुश्किल है सही कह रहे हो कि रवी बहुत ही जिद्धी लड़का है यह तो वही बात हो गए कि बिल्ली के गले में घंटी कौन बात है यह सब क्या है अनीता इतना समझाने के बाउचित भी तुम लोग ने शादी कर ली कौन जाता है अपने बाबाब के खिला चिलाने से कुछ नहीं होगा नागेज चाचा हम लोगों ने वही किया है जो हमें करना चाहिए तुम तो चपी रहो रवी तुमने तुमने भैकाया है मेरी बेटी को तुम तुम चले याँ से नाकेश नाकेश नाकेशी सुलिए ना आईए मुझे आपसे बात करने है आईए ना प्लीस आईए नाकेश हमें दिमाग से काम लेलाओगा इसा कुछ मत करना कि रवी को अंपर शक हो जाए बस कुछ ऐसा सुचो ऐसा क्या बहाना बनाएं कि इन्हें लगे हैं हम सच कह रहे हैं कि हम इनकी शादी के खिलाव हैं तुम ठीक कह रही हैं चलाओ मैं इस शादी के खिलाफ इसलिए था क्योंकि आनिता के कुंडली में मंगल दोश है उसका निवारण जब तर नहीं हो जाता ना तब तक उसकी शादी नहीं की जा सकती थे मुझे तो अस तक पता ही नहीं चला कि मेरी कुंडली में कोई दोश है बड़ा सच बात तो यह है कि मैंने ये बात तुम से छुपा के रखी थे समझनी की कुशिश करो अगि शाचा अनिता की मांगली कुंडली से मुझे कोई फर्थ नहीं बढ़ता आप बिल्कुल भी जिन्ता मत कीचे मैं आ रहने तब हमेशा खुश रहेंगे अग अग जली जीके मैं बहू के स्वारत के लिए आर्दी का थाल लाते हूं हम आप तोनों थक गए ओगे जा के आराम करें अरे ने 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 बस खीक आप ने ने इसकी कोई ज़ुरत नहीं आप तोनों आचाहिए चलों अनिता अनिता अब तुम मेरी जन्दगी का हिस्सा बन चुकी हो और अब शायद मेरी जन्दगी का केलापन हमेशा के लिए दूर हो जाएं आज हमारी सुहाग रात है और मैं चाहता हूं की हमारी सुहाग रात हमेशा के लिए यादगार बन चाहें अनिता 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 Process ें हो ऩूम घू यह नागीश चाचा यहां पर क्या करने इतनी रात को और ऐसे चुपते हुए तुन जा रहे हैं कब तक अपना मुह ऐसे लटका कर बैठोगी तुमारे बेटे रवी ने मेरी बेटी के साथ शादी करके हमारी सारी खुशे में आग लगा दिया है मेरा बेटा नहीं है रवी साथे लिमा हूं उसके बड़ी मुश्किल से उस रात को रवी के बाप को हमने अपनी रास्ते से हटा दिया था ताकि उसकी मौत के बाद हम एक हो सके और उसकी जिद ने उसके जिद ने मेरा सारा खेली बिगाड़ दिया रभी ने जो करना था उस्रा किया और उसके लिए हम अपना मूट क्यों खराब करें एक से जाए झाल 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 कि अज़िए जिन लोगाने मेरे पापा की हत्या की है को जिन्दा नहीं छोड़ाँ का में अज़िए यहां पर ताला किसने लगाए जब मैं आया था तब तो ताला नहीं था तो अब किसने लगाए कहीं ऐसा तो नहीं है कि ताला तो नहीं लगाए ताकि मैं यहां से तुम्हें छोड़ करना जा सको अब चवड़ी चलो नहीं तो कोई आ जाएगा चलो अब वो अब रभी बेटा नागेश जी को ना उनकी पेटी अनिता की बहुत लियाद आ रही थी उसको मिलना चाहते थे मैं ही इंको कह रही थी कि आच तो उनकी सुहाबदात होगी उनको डिस्टर्ब मत करो तो बस रही बात ये अमें ऐसे गोड़ के को देगा है अकेश चलती निखलो यहांसे चलती निखलो ये पता नहीं थाला किसने लगा दिया यहां पे मैं तो जा रहा था मैंने लगाया है ताला तुमने ताला क्यों लगाया है जिन लोगों ने मेरे पापा की हत्या की है उनके पापाँ का यहां पर हिसाब होगा इसलिए लगा दिया ताला चलो बताओ क्यों मारा मेरे पापा को जवाब दो रवी, ऐसा कुछ नहीं है, मैं तुम्हे सच बतादी। मेरे पाइव! सीवा! कबरदार जो मुझे बेटा कहा! रवी, और तूम! क्या भी गाड़ा था मेरे बापा ने तुम्हारा? मैंने कुछ नहीं किया! भूर! कुछ नहीं किया, मैं तेहरो! जवाब दे। लग जाएगी रवी बेटा! लग जाएगी मैं! बोल्ट! मैं तेहरो लग जाएगी! बोल्ट! ए! तुर रखो तुम्हारा करी बाहर बुछ रहा हूँ! जवाब दे! जवाब दे! सब पता दो! मेरा और तुम्हारी मार का संबन्ध था! और हमारी रिष्टे की बात मनिज भाई को पता चल गए! उसकी वज़े से हमें उसे रस्ते से हटाना था! तो हमने उसके शराब में कोलिया मिला थी! जिसकी वज़े से उसकी भालत बहुत खराब हो गए! और उस राद जिस दिन तुम डॉक्टर को लेने गए थे! और उस दिन मैं है और सीमा ने मिलकर उसे माँ ठाला! उससे मुझे दो फाइदे थे! एक तो सीमा मेरी पत्न बच जा थे! और दूसा है ये के उस कंपनी के सुपरवाइजर बना दिया जाता! लेकिन एहरा भी बटा, मुझे से गल्ती हो गए! मुझे बाफ कर दे! मैं दिल से कह रहा हूँ मुझे बाफ कर दे! मेरा इराद वो नहीं था! ठीक है! माफ किया तुमकर! तुमकर! बढपां! बढपा, बढपा! बढपां! बढपा, बढपां! बढपां! बढपांट मुझे बढपां tavां…! तुम्हारे पापा को उमारा तुम्हारे पापा को उनके पापा की सजा मिली है तुम्हारे पापा को उनके पापा की सजा मिली है तुम्हारे पापा को उनके पापा की सजा मिली है तुम्हारे पापा को उनके पापा की सजा मिली है तुम्हारे पापा को उनके पापा की सजा अदमी के लिए तुमने मेरी पापा की हत्या कर दी चुप करो अनिता उसके बाद एक भी शक्ट बर्दासनी करूगा मैं क्या कर लोगे तु या पिकाद लोगे तु एक बार नहीं हजाद बार बोलूगी तुम्हारा पाप एक शराबी था आप शराबी था शराबी था शराबी था शराबी था शराबी था खादसब को मार दूगा किसी को जिन्दानी चोड़ूगा मा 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 बहार आजाओ बहुत हो गया भी यह चुहा बिल्ली का खेल मा लगता दर्वाजा अंदर चे बंदे जाओ जाकर खिल्की खोलो रो जाओ ऑ थे अ आज ऑफ आसएक पहसनाद मेई करेणी कीजी मिज्या ब कंदद मुझफ दुन के फ्र सी paganशारतावकाल रिखांच शेण plaisir मुझे भी और इसे पाक्ली जी ये मुझे ड stewards मुझे फ्रोड़ मुझे कंदा हें खड़े रहे, वरना ये डंड़ा हलक न उतार दूँगा ऐसा क्या क्या था तुम्हारी माने जो तुम इन हम्मारना चाहते हो ये मेरी मान नहीं है, अत्यायन है इसने और इसके आशिक ने मिलकर मेरे निर्दोश बापा की जान लिया है और इनका हिसाब में करके रहूँगा एए अरत अला पुखले की उठली मेरी हाथ मा जाए कि ते अश्पेक्टर साब में अपना गुनाँ को बोल करती मेरे पागेश से मिलकिया प्रेपतिका गतल किया मुझे कि रुप्तार कर ली जी जी में गुनागार हूँ मैं तुम्हारा गुस्ता समझ सकता हूँ लेकिन तुम्हारे पिता के हाथ यारों को सजा देने का अधिकार सिर्फ कानून को है और तुमने अपने हाथ में कानून लेकर बहुत बड़ी गलती की है तुम्हें इसकी सजा मेलेगी ले चुलो एने, लेकर सलो, चलो, चलो! कलो कर दो कर दो कर दो कोलो को कर दो हुआ है